विवादित जमीन रामलला विराजमान को सौंप दी गई है। साथ ही ये फैसला सुनाया है Supreme court ने कि सरकार तीन महीनों के भीतर एक ट्रस्ट का गठन करे, वो Ram mandir का निर्माण करेगी। मुस्लिम पक्षकारों को पाँच एकड़ ज़मीन दी गई है जहां पर मस्जिद बनाई जाएगी। ऐसे में रिव्यू की कोई गुंजाइश रह जाती है? ये सर्वसम्मति से फैसला है।
देखिए, सर्वसम्मति से भी फैसला हो या गैर, अगर बटा हुआ भी होता,
पीछे हो जाए, पीछे हो जाए,
अरे यार रुको, आप लोग क्या करते हो, सहयोग नहीं करो कैसे होगा? रुको,
तो रिव्यू का अधिकार है, ये एक टेक्निकलिटी रह गई है। दरअसल अब ये जो फैसला आया है, सर्वसम्मति से जो फैसला आया है, अब इसका किस तरह से पालन किया जाता है, जो कुर्बान भाई और मनोज रघुवंशी लगातार कह रहे हैं, वो देखने वाली बात होगी। तारीखी दिन है, ऐतिहासिक फैसला है, विवादित जमीन पर अब Ram mandir बनेगा, ये रास्ता साफ हो गया है Supreme court के फैसले के बाद।
राजमान सूट सूट नंबर पांच डिग्री किया और जो डिस्प्यूटेड एरिया था वो हिंदू
ओके, संदीप फिर से आपके पास आ रहे हैं। संदीप जरा बताइए, आप संजय चड्ढा से बात कर रहे थे, फिर से बात करिए क्योंकि बड़ी खबर Supreme court से ये आ रही है, वकील भी बाहर आ चुके हैं। आ, खबर ये आ रही है कि अब विवादित स्थल पर Ram mandir.
मुस्लिम पक्ष को सूट नंबर चार को पार्टली डिक्री किया है और उनको एक ऑल्टरनेटेड लैंड देने की आदेश पारित किया गया है। Supreme court ने कहा है कि मुस्लिम पक्षकारों को एक ऑल्टरनेट लैंड दी जाए जो पाँच एकड़ की होगी और वो केंद्र सरकार और स्टेट गवर्नमेंट मिलकर डिसाइड करें।
वो अयोध्या में होगी या अयोध्या से बाहर होगी, ऐसा
उन्होंने कहा अयोध्या में एक प्रोमिनेंट जगह पे वो जमीन दी जाएगी पाँच एकड़ की।
अयोध्या के अंदर,
अयोध्या के एक प्रोमिनेंट जगह पे, किसी भी खास जगह पे पाँच एकड़ की जमीन मुस्लिम पक्षकारों को सूट नंबर चार में दी जाएगी मस्जिद बनाने के लिए।
उसके जो मालिकाना हक है वो डिस्प्यूटेड लैंड का वो जो है हिंदू पक्षकार।
चलो आप वहाँ ले लो। अरे
ओके, विष्णु जैन बता रहे थे, हिंदू पक्ष के वकील कह रहे थे मुसलमानों को अयोध्या में ही पांच एकड़ जमीन दी जाएगी जहां पर मस्जिद बनेगी, लेकिन विवादित स्थल रामलला विराजमान को दे दिया गया। प्रभाकर मिश्रा मेरे साथ Supreme court से जुड़ गए, जो कि Supreme court के कोर्ट नंबर एक में मौजूद थे जब चीफ जस्टिस ये फैसला सुना रहे थे। प्रभाकर जरा बताइए फैसले में क्या कहा गया है?
देखिए, प्रभाकर हमारे साथ आ गए हैं। कोर्ट नंबर वन से फैसला आ गया है, विवादित जमीन पर Ram mandir बनेगा, मुस्लिम पक्षकारों को अयोध्या में ही पांच एकड़ जमीन दी जाएगी जहां पर मस्जिद बनाई जाएगी।
आ,
खास बातें क्या हैं जो दर्शक हमारे साथ अभी जुड़े हैं, जरा तफसील से बताइए।
खास बात यह है कि विवादित जमीन पर मंदिर बनेगा और इस देश के संवैधानिक ढांचे को, संवैधानिक मूल्यों का सम्मान करते हुए Supreme court ने कहा है कि मुस्लिम पक्ष के लिए अयोध्या में ही पाँच एकड़ जमीन दी जाएगी। और संदीप, अपने दर्शकों को मैं याद दिला दूं कि जब मध्यस्थता की बात हो रही थी तो इसी तरह के प्रपोजल पर बात भी हो रही थी, तो कहीं
बिल्कुल, सुन्नी वक्फ बोर्ड ने कहा था हम मंदिर के लिए ज़मीन देने को तैयार हैं, हमें हमारे को ए एस आई के तहत आई हुई कुछ मस्जिदों पर भी हक मिले और अलग से मस्जिद बनाने के लिए ज़मीन दी जाए।
हाँ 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 तो मैं संदीप ये कह रहा हूँ कि जो मोल्डिंग ऑफ रिलीफ में दो अपने तरफ से लोगों ने पक्षों पक्षकारों ने जो रखा हुआ था, वो कहीं ना कहीं वो बात फैसला में भी दिख रहा है।
हाँ,
तो ये एक तरह से कहीं ना कहीं Supreme court का जो रोल होता है फंडामेंटल राइट की सुरक्षा, संविधान की सुरक्षा, कहीं ना कहीं कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसमें तमाम चीज़ों को ध्यान में देते हुए कि आस्था है वहाँ पर, केवल आस्था के आधार पर कोई फैसला नहीं दिया जा सकता, लेकिन ए एस आई की रिपोर्ट को भी खारिज नहीं किया जा सकता। तो ए एस आई की रिपोर्ट भी है, आस्था भी है, अनडिस्प्यूटेड वहाँ पर पूजा होती होती रही है। मुस्लिम पक्ष भी मानते रहे कि अयोध्या में ही भगवान राम का जन्म स्थान है। और
अंग्रेजों के ज़माने से पहले राम चबूतरा हो, सीता रसोई हो, वहां पूजा हो रही थी।
उस पर हाँ ये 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 बात पहले से भी है कि उस पर मुस्लिम पक्षकारों ने भी कभी वो नहीं किया था, कोई ऐतराज नहीं जताया था कि माना था कि भाई उस राम राम चबूतरे पर पूजा होती रही है। तो कोर्ट ने आस्था को भी सम्मान दिया है, ए एस आई की रिपोर्ट को भी सम्मान दिया है और उसके बाद संवैधानिक मूल्यों का भी सम्मान दिया है। तो मतलब ये कि वन लाइन, एक लाइन में बात कहें कि विवादित जमीन पर मंदिर बनेगी, मंदिर सरकार बनवाएगी, सरकार इसके लिए एक ट्रस्ट का गठन करेगी, जो ट्रस्ट का काम होगा मंदिर बनाना। लेकिन एक बड़ी दिलचस्प बात,
और उस उस ट्रस्ट उस ट्रस्ट का हिस्सा निर्मोही अखाड़ा भी होगा, जिसे पक्षकार मानने से इनकार कर दिया Supreme court.
हाँ ये ये एक दिलचस्प बात ये एक दिलचस्प बात ये कि निर्मोही अखाड़े के सूट को खारिज कर दिया, हाईकोर्ट ने भी खारिज कर दिया था ये कहते हुए कि लॉ लिमिटेशन में वो बार है, एडमिसेबल नहीं है, तो उनको खारिज कर दिया। लेकिन ये कहा कि जो केंद्र सरकार ट्रस्ट बनाएगी उस ट्रस्ट में निर्मोही अखाड़ा को रिप्रेजेंटेशन दिया जाएगा, उचित रिप्रेजेंटेशन दिया जाएगा। और निर्मोही की लड़ाई भी यही थी कि जब वहां पर मंदिर बने और वहां पर जब कुछ इस तरह की व्यवस्था हो तो हमें मत भूलिएगा, तो कोर्ट ने उनका सम्मान किया।
हाँ, निर्मोही अखाड़े ने तो यहां तक कह दिया था मुस्लिम पक्ष को दो, हिंदू पक्ष को दो, हमें मैनेजरियल राइट्स हमें मिलनी चाहिए, सेवा हम करेंगे, पूजा हम कराएंगे।
और और इस इसकी वजह भी यहाँ पर देने का वजह भी संदीप समझिए कि तीन पक्ष में Supreme court हाई कोर्ट ने तीन हिस्से में जो मंदिर जमीन को बांटा था, उसको कोर्ट को भी लगा कि भाई निर्मोही अखाड़े को आप खाली हाथ कैसे भेज सकते हैं, इसलिए उनके इस बात का, उनके मतलब एक तरह से भावनाओं का सम्मान भी करना, एक तरह से कहेंगे कि लंबे समय से अगर निर्मोही अखाड़ा वहाँ पूजा करते रहा है, राम चबूतरे पर निर्मोही अखाड़े का अधिकार रहा है, निर्मोही अखाड़ा वहाँ पर पूजा अपना अपना अधिकार साबित किया
और और सबसे अहम बात यहां पर यह है कि ये सर्वसम्मति से फैसला आया है। तीस सितंबर दो हज़ार दस को इलाहाबाद हाई कोर्ट का भी जो फैसला आया था वो सर्वसम्मति से नहीं था, वो टू वन था, डिसेंटिंग ऑर्डर भी था उसमें।
नहीं था। नहीं संदीप संदीप जब से फैसला सुरक्षित हुआ था तब से जितने जानने वाले हमारे हैं, जितने यहाँ पर इस मामले के पक्षकार हैं और वकील हैं, सबसे बात करो तो सब लोगों के मन में डाउट था कि सर्वसम्मत से फैसला शायद ही आए। इवन अभी फैसला सुनाए जाने के पहले भी लोगों के मन में डाउट था कि ये था कि तीन दो से फैसला आएगा, चार एक से फैसला आएगा। लेकिन जब मुख्य न्यायाधीश ने कहा कि हम सबने पांचों लोगों ने सर्वसम्मति से फैसला लिखा है, तो एक बार सबके चेहरे पर ऐसी बात आ गई कि मतलब कि ये फैसला नहीं समाधान आ रहा है। हम संदीप बार बार कह रहे हैं कि ये दशकों का आ, मसला है और एक तरह के सदियों से करीब चार सौ साल पाँच सौ साल पुराना ये विवाद रहा है। तो ये फैसले के साथ उस विवाद का समाधान कर दिया है Supreme court ने, और मुझे नहीं लगता है कि इसमें अब किसी को किसी तरह की आपत्ति और ऐतराज होगा।
और यहाँ नहीं, यहाँ पर रिव्यू की भी बात आती है लोगों के जहन में, जो दर्शक हमें देख रहे हैं, जब सर्वसम्मति से फैसला आ जाए, पांच जजों की खंडपीठ ने यह फैसला सुनाया हो, रिव्यू टेक्निकलिटी तो है, आप जा सकते हैं, लेकिन उसकी संभावना कितनी है, उसके मायने क्या है?
ये केवल कानून के किताब में लिखा हुआ है, इसलिए ही इसमें से कोई पक्षकार चाहे तो रिव्यू फाइल कर सकता है।
हाँ।
लेकिन सर्वसम्मति फैसला आपने कहा, सर्वसम्मति से फैसला आया और फैसला ऐसा नहीं है, जब तक Supreme court के जजों को खुद नहीं लगता है कि हमने फैसला में कुछ ऐसा कर दिया तब तक रिव्यू नहीं होता है संदीप। और ऐसे भी अब तक का जो रिकॉर्ड रहा है कि बहुत कम मामलों में रिव्यू पर सुनवाई होती है और ओपन कोर्ट में सुनवाई होती है। तो यहां पर अगर किसी ने फाइल भी कर दिया, जिसकी मुझे हो सकता है कि कोई व्यक्तिगत तौर पर फाइल करे, मुझे नहीं लगता है कि इस मामले में फैसला ऐसा है कि कोई
मुस्लिम मुस्लिम पक्षकारों के वकीलों की क्या प्रतिक्रिया थी कोर्ट के अंदर?
आ, आ, संदीप अगर कहें कि सबके चेहरे पर एक संतोष का भाव था, अगर हम उसी तरह से, चूंकि यहाँ पर बात आस्था की हो रही है, बात विश्वास की बात हो रही है, तो मैं एक बात कहूंगा कि सबके चेहरे पर संतोष संतोष का भाव था। लेकिन संदीप एक बात मैं फिर कहूंगा कि ये बात आ, Supreme court में फैसला सुनाए जाने के बाद बाहर जब कुछ लोग निकले हैं तो कुछ वकीलों में से लोगों ने आ, मतलब आ, अति उत्साह में नारा लगाया। ये बात, इस तरह की तस्वीर अगर कहीं से भी आती है तो उसे अच्छा नहीं कहा जाएगा, क्योंकि Supreme court ने अगर संवैधानिक मूल्यों की रक्षा की है और उसके हिसाब से फैसला दिया है तो सबको, हमको, आपको, दर्शकों को, हिंदू पक्ष, मुस्लिम पक्ष, सबको मिलकर देश के सबसे बड़ी अदालत के फैसले का सम्मान करना चाहिए।
और ये News चौबीस भी सबसे अपील करेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने भी जो कल बात कही थी, ये जो फैसला है ये किसी की हार या किसी की जीत नहीं है, तारीखी दिन है, ऐतिहासिक फैसला है, फैसला आ गया है और ऐसे में हमें अपनी एकता, अपना भाईचारा वो बरकरार रखना भी एक बड़ी चुनौती है। और आज देश को दिखाना होगा हम दरअसल अनेकता में एकता का जो दम भरते हैं वो सही में भरते हैं।
संदीप, एक बड़ी अच्छी चीज आई कि जब हुआ कि Supreme court फैसला सुनाने वाला है तो उसके बाद से दोनों पक्ष के लोगों से, जिम्मेवार लोगों से, जिनका प्रभाव है, उनकी तरफ से अपील आनी शुरू हो गई थी कि कोई भी Supreme court के फैसले पर ना प्रोटेस्ट करेगा, ना कोई जश्न मनाएगा। और ये निश्चित तौर पर जब मैं बार बार ये कह रहा हूं कि ना कोई जीत है ना हार है, इसको इस लिहाज से देखना चाहिए कि हिंदुस्तान जीता है, संवैधानिक मूल्य जीते हैं, आस्था भी जीती है। और आप चूंकि संविधान, अब कोर्ट ने जब कहा कि रामलला विराजमान की याचिका को, सूट को हम अब अलाउ करते हैं, यानी उनके पक्ष में फैसला देते हैं, तो उसमें ये नहीं कहा कि हम सुन्नी वक्फ बोर्ड के याचिका को खारिज करते हैं।
हाँ,
उन्होंने कहा कि मंदिर वहां बनाइए, लेकिन संविधान, हाँ, अयोध्या में ही दी जाएगी, ऐसा नहीं कि आप कहीं और बना दीजिए, नहीं, कोर्ट ने कहा कि अयोध्या में ही दीजिए और पांच एकड़ जमीन दीजिए।
और बाकायदा पांच एकड़ जमीन दी जाएगी अयोध्या में ही दी। हाँ,
तो मुझे नहीं लगता है कि इस फैसले पर किसी पक्ष को, को किसी पक्ष को कोई ऐतराज होना चाहिए।
और एक और अहम बात जो ऑपरेटिव पार्ट में chief justice of India Ranjan Gogoi ने पढ़ी इस फैसले को सुनाते हुए, उन्होंने जिक्र किया protection of worship places nineteen ninety four act का भी। तो यहाँ कहीं ना कहीं अकलियत को, मुस्लिम पक्ष को ये भरोसा दिलाने की कोशिश की है Supreme court ने, आपके धार्मिक स्थलों पर कुछ नहीं होने वाला है, उनको प्रोटेक्ट करना, उनको संरक्षित रखना, ये सरकार की, इस देश की जिम्मेदारी है।
कोशिश है। अब संदीप, दर्शकों को शायद ये अब, ये इस एक्ट के बारे में जानकारी नहीं होगी। जब Supreme court ने कहा।